Everybody and welcome back in my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ज़्यादा important topic which is crystal field theory CFT। तो देखिए, जैसे हमारे पास वीबीटी था वैसे ही अब हमारे पास क्या crystal field theory है। देखिए अभी हम देखेंगे कि क्रिस्टल फील्ड नाम क्यों पड़ा है इसका, सब कुछ देखेंगे बारी बारी करके। एक बार क्या करते हैं, फटाफट फटाफट इसके कुछ मेन मेन पॉइंट्स हैं इसके बारे में वो देखते हैं, फिर आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि क्या इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा हुआ है, और इसके कुछ क्वेश्चन करेंगे जिसके बाद आपको ये टॉपिक जो है बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। So let's start the video. Crystal field theory के मेन पॉइंट्स क्या है, सबसे पहला देख लेते हैं। तो ये भी जैसे कि आप जानते हैं हमने अभी तक पढ़ा हुआ है वीबीटी। वीबीटी बेसिकली था किसके लिए? वीबीटी हमारे पास वो हमारे पास आयंस के लिए नहीं था, है ना। वहाँ पे हम कैसा बॉन्ड बना रहे थे, वहाँ हम कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे थे। बट जो हमारे पास crystal field theory है, ये जो होता है बेसिकली, ये हमारे पास कैसे बॉन्ड को, ये आयनिक बॉन्ड को शो करता है। जहाँ पे आप जानते हैं कि जब आयनिक बॉन्ड होता है तो वहाँ पे कैसी इंटरेक्शन होती है, यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शंस होती हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शंस होती है जब हमारे पास केस आता है आयंस का, राइट। तो यही सबसे पहला पॉइंट है कि जो आपके पास crystal field theory है, जैसा कि आपके पास नाम है क्रिस्टल, ठीक है, क्रिस्टल के अंदर आप जानते हैं कि आयंस, अगर आपने सॉलिड स्टेट पढ़ा हुआ है तो क्रिस्टल यानी कि आपके पास क्या है, एक आपके पास क्रिस्टल है, उसके अंदर क्या होंगे, आयंस होंगे, जिनके बीच में क्या होगी, उसके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शंस होगी। तो उसी लिए यहाँ पे जो रीज़न है ना, उसी वजह से यहाँ पे इसका नाम crystal field theory रखा हुआ है, CFT। ये इसके नाम को ही यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट करती है कि यहाँ पर बॉन्डिंग कैसी है, टाइप ऑफ बॉन्डिंग कैसी है, आयनिक है यहाँ पे बॉन्डिंग, आयंस के आयंस ट्रीट कर रहे हैं हम यहाँ पर, because अनायन है केटायन है, तो यहाँ पे है क्या बेसिकली, वो आयंस है, आयंस के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शंस हैं। तो अब वही हम समझेंगे जो मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है, वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है as it is that crystal field theory considered the bond to be ionic arising purely from electrostatic interactions between the metal ion and the and as this interaction are similar to those between ions in a crystal, that's why named as crystal field theory. तो आपको ये बात भी तो पता होनी चाहिए क्रिस्टल फील्ड का नाम क्रिस्टल फील्ड क्यों पड़ा है, because जैसे क्रिस्टल के अंदर आयंस की इंटरेक्शन होती है वैसे हम वैसे ही बिल्कुल फील कर रहे हैं यहाँ पर भी, कैसी मेटल और लाइगेंड्स के बीच में जो भी इंटरेक्शंस है उनको हम उसी तरह फील कर रहे हैं जैसे कि क्रिस्टल में होती है। तो हम यहाँ पर इसे क्या बोल रहे हैं, crystal field theory, ठीक है। तो पहला बात आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर बॉन्डिंग कैसी है, आयनिक बॉन्डिंग है, राइट। अब सेकेंड पॉइंट में चलते हैं। सेकंड पॉइंट कहता है आपको कि जो आपके पास लाइगेंड और मेटल हैं वो इस तरह से अरेंज होंगे कि उनके बीच में मिनिमम मिनिमम रिपल्शन होगा। कैसा रिपल्शन होगा? बिल्कुल मिनिमम रिपल्शन आपके पास होगा। अगर आपके पास, अगर हमने लाइगेंड को इस तरह से अरेंज करा हुआ है, उसके आप अगर कहेंगे उसका जैसा भी स्ट्रक्चर है उसे हमने इस तरह से अरेंज किया हुआ है क्रिस्टल फील्ड के अकॉर्डिंग कि वो उनके बीच में बहुत ज़्यादा कम आपके पास रिपल्शन दिखाई देने दिखाई देगा, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। Second point, it treats each ligand as a point of negative charge. The arrangement of the ligands around the central metal ion in such that repulsions between these negative points are minimum. तो बहुत कम रिपल्शन होता है, ये आपको आगे समझ में आएगा जब मैं आपको समझाऊंगी आगे क्वेश्चन हम देखेंगे तब आपको ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो जाएगा वहाँ पे कि क्यों वहाँ पर आपको मेटल की जो आपके बहुत ज़्यादा कम रिपल्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आ जाता है, देखिए आप जानते हैं कि हमारे पास डी ऑर्बिटल होता है, उसमें हमारे पास पाँच के पाँच हमारे पास ऑर्बिटल्स दिखाई देते हैं, ठीक है। डी वाले ऑर्बिटल में पाँच आपके पास होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी यहाँ पर होता क्या है कि जो पांचों के पांच आपके पास ऑर्बिटल्स होते हैं डी के, उनमें वो क्या होते हैं आप जानते हैं, वैसे तो आप ये बात जानते हैं, इसे पॉइंट में लिखने की जरूरत नहीं थी। वो क्या होते हैं, डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं, उनकी जो एनर्जी होती है वो बिल्कुल सेम होती है। ये क्रिस्टल फील्ड थ्योरी कहती है। उनके हिसाब से जो है उनके जो मेटल आयन हैं सारे के सारे जो आपके पास हैं, वो अगर डी ऑर्बिटल की अगर हम उनकी बात करें तो उनकी सारे की सारी एनर्जी कैसी है, डीजनरेट है वो सबके सब पांचों के पांचों जो उसके ऑर्बिटल है डीजनरेट है। वही इस पॉइंट पे लिखा हुआ है, according to this theory in a free transition metal ion all the five d orbitals have equal energy, that is they are degenerate. तो डीजनरेट का मतलब ही सिमिलर होता है, सिमिलर एनर्जी। यहाँ डीजनरेट का मतलब हमेशा समझना ये क्या है, सिमिलर एनर्जी से है, राइट। सिमिलर एनर्जी हम बोलते हैं, जैसे कि पी के तीनों ऑर्बिटल्स के लिए हम बोलते हैं, जिस तरह से डी के लिए बोल रहे हैं, तो ये सारे डीजनरेट वर्ड इन्हीं के लिए यूज़ होते हैं, ये आपने पढ़ रखा है वैसे भी, तो ये बताने की जरूरत नहीं थी, बट ये क्योंकि पॉइंट है तो बताना ज़रूरी है, बिकॉज अभी हम जो क्रिस्टल फील्ड में देखेंगे वो डी ऑर्बिटल का ही देखते हैं, उसी की स्प्लिटिंग हम देखते हैं, डी ऑर्बिटल की स्प्लिटिंग देखते हैं, तभी हम इसे क्या बोलते हैं, इसे तभी हम बोलते हैं क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, ठीक है। तो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग में बेसिकली हम करते क्या है, स्प्लिट करते हैं इसको, डी ऑर्बिटल को स्प्लिट करते हैं, उनके एनर्जी के हिसाब से स्प्लिट करते हैं। चेंज होता है यहाँ पर, केस दो रहते हैं हमारे पास, दो केस आते हैं, एक तो आता है टेट्राहेड्रल फील्ड में, या फिर आप कह सकते हैं टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स में। अगर आपके पास टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स, क्योंकि हमने दो ही पढ़े हैं कॉम्प्लेक्स, एक है टेट्राहेड्रल और दूसरा क्या पढ़ा था हमने, ऑक्टाहेड्रल। तो अगर आपके पास टेट्राहेड्रल आ जाता है कोऑर्डिनेशन नंबर फोर, तब आपके पास क्या रहेगा, कैसी स्प्लिटिंग होगी। और फिर हम इसके बाद देखेंगे कि अगर आपके पास ऑक्टाहेड्रल फील्ड आ जाए, कोऑर्डिनेशन नंबर आपके पास सिक्स आ जाए, तब आपके पास कैसी रहेगी क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, हम किस तरह से स्प्लिट करेंगे तब, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहले होता कैसे है, स्प्लिटिंग किस तरह से होती है बेसिकली। तो हम जानते हैं सबसे पहली बात, सबसे पहली बात हम क्या करेंगे, इस तरह से एनर्जी डायग्राम शो करेंगे, इस तरह से जैसे हमने आपने बनाया होगा कभी, ठीक है। तो अगर आपने एमओटी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, है ना। तो ये देखिए आपके पास जैसे ये रहे, अब अब मैं छोटे छोटे बना रही हूँ, ठीक है, अगर आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। पांच इस तरह से ऑर्बिटल आप बना लीजिएगा, ये रहे आपके पास पांच, ठीक है। किस किस के हैं ये लिख लूँ, इनके नाम लिख लीजिए, क्या होते हैं पांचों के नाम। डी जनरेट ऑर्बिटल्स के नाम तो आप जानते ही होंगे, D X Y, D X Y, D Y Z, D Z X. फिर आपके पास कैसे वाले आते हैं, D X square minus Y square, ठीक है। और फिर लास्ट वाला होता है डी जेड स्क्वायर, ठीक है। इसका शेप अलग ही होता है, आपने देखा भी होगा। तो ये जो होते हैं हमारे पास पांच डी जनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं डी के, है ना। लिख लीजिए इसका नाम डी जनरेट ऑर्बिटल्स, यहीं पर लिख लीजिए डी जनरेट डीजनरेट ऑर्बिटल्स, ठीक है, साथ के साथ इसे नोट भी करते जाइए और समझते भी जाइए, डीजनरेट ऑर्बिटल्स, राइट। अब इसका जो होता है टेट्राहेड्रल फील्ड में, देखिए दोनों में अलग अलग होगा, मैं आपको अभी से बता रही हूँ। तो कैसे होती है इसमें स्प्लिटिंग, किस तरह से स्प्लिट होते हैं ये ऑर्बिटल्स, ठीक है, ये देखना है अब आपको। यहाँ देखिए दो दो आपके जो स्प्लिटिंग होती है दो हिस्सों में होती है सबसे पहले, ठीक है। नीचे पे जो होते हैं आपके पास कम एनर्जी वाले रहते हैं, ठीक है, टेट्राहेड्रल की बात कर रहे हैं, टेट्राहेड्रल में ऐसा होता है, ठीक है। टेट्राहेड्रल के केस में क्या होता है, कम एनर्जी वाले यानी कि ये दोनों ऑर्बिटल्स, इन्हें हम नीचे रखते हैं, ये रहे दोनों ऑर्बिटल्स, दो ऑर्बिटल्स यहाँ पर, बचे हुए जो होते हैं तीन ऑर्बिटल्स, इसी तरह से हम हमेशा इनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, हमेशा D X square minus Y square, ये आपके पास क्या है, D X square minus Y square, और ये क्या है डी जेड स्क्वायर। हमेशा इससे हम क्या करते हैं, डी एक्स वाई और डी वाई जेड और डी जेड एक्स की तरह हम इसे हमेशा डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। बस हमेशा केस रहता है इनकी एनर्जीज का अलग, डिस्ट्रीब्यूट हमेशा इसी तरह रहेंगे, X Y Y Z Z X हमेशा एक साथ ही आते हैं, उनकी एनर्जी हमेशा सेम रहती है। और आपके पास जो D X square minus Y square है और जेड स्क्वायर वाला है, ये वाले हमेशा साथ में आते हैं, इनकी एनर्जी जो होती है टेट्राहेड्रल, यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर फोर जब रहेगा तब हमेशा इनकी एनर्जी कम रहती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको, ओके ऑलराइट। अब हम देखते हैं जब आपके पास जब ये नीचे वाले ऑर्बिटल्स में रहते हैं, सुनिए, जब ये नीचे वाले में रहते हैं तब इन्हें हम बोलते हैं ई, ठीक है, और जब ये ऊपर वाले में रहते हैं तब हमें इसका नाम होता है टी टू। नीचे वाले का नाम होता है ई और दूसरे वाले का नाम होता है टी टू। ये नाम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यही नाम जो होता है आपको बता, आप, आप तभी एक्सप्लेन कर पाएंगे चीज़ों को कि कब कहाँ क्या हुआ है। तो नीचे वाले का नाम होता है आपके पास ई और दूसरे का नाम हम बोलते हैं टी टू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो भी आपके पास एनर्जी रहेगी, ठीक है, जो भी आपके पास नीचे वाले में एनर्जी थी, क्योंकि एनर्जी का ही मैंने बताया था कि एनर्जी का ही हम दिखा रहे हैं बेसिकली, सो नीचे वाले की एनर्जी और ऊपर वाले की, क्योंकि ऊपर वाले की ज़्यादा है, ऊपर वाले की एनर्जी को आप नीचे वाले की एनर्जी से माइनस करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, डेल्टा टी आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा आपके पास, डेल्टा टी आ जाएगा। तो आपके पास जो भी एनर्जी है वो आ जाएगी नीचे वाले में से, अगर ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस करेंगे, और ये डेल्टा टी होगी किसकी, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग की होगी, है। क्या है ये क्रिस्टल, देखिए मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी, ठीक है। जो स्प्लिट होने में एनर्जी लगी उसी को हमने, क्योंकि जो ऊपर वाले को, जो भी ऊपर वाले में एनर्जी है और नीचे वाले में एनर्जी उसको माइनस कर देंगे, तो स्प्लिट होने में जो भी एनर्जी लगेगी उसे हम क्या बोल देंगे, delta T C F S E, यानी कि क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी। समझ में आ गया आपको मेरी बात? तो जब भी हम इलेक्ट्रॉन्स को इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, है ना, तो किस तरह से हमें करना है, पहले कहाँ फिल करना है, है ना। फिल हमेशा क्या होगा, इसी तरह होगा, पहले नीचे फिर ऊपर, बट एक्सेप्शंस आएंगे, है ना, एक्सेप्शंस आएंगे जहां आपके पास क्या होगी, पेयरिंग होगी, अलग अलग आपके पास आपको देखना होगा कि कहाँ किसकी आपके पास स्ट्रॉन्ग फील्ड है, कौन सा आपके पास वीक फील्ड है, वो आपके पास अभी आगे आएगा तब मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊंगी, ठीक है। आपको टेट्राहेड्रल का समझ में आ गया, नाम क्या होता है नीचे वाले का, ई वाला बोलते हैं हम इसको ऑर्बिटल, और ऊपर वाले को क्या बोलते हैं, टी टू बोलते हैं, ठीक है। अब हम बिल्कुल ऐसे ही देखने वाले कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स के लिए इन ऑक्टाहेड्रल फील्ड। अगर आपके पास ऑक्टाहेड्रल फील्ड आ गया, ऑक्टाहेड्रल वाले में कैसा रहेगा ये आपको पता होना चाहिए मेनली, ठीक है। यहाँ पर भी आपके पास सेम चीज़ रहेगी, हम बनाएंगे यहाँ पे एनर्जी का इस तरह से बनाएंगे, पांच यहाँ पर जो हो गए आपके पास रहेंगे, ठीक है। ये रहे पांच ऑर्बिटल्स, डी के पांच ऑर्बिटल बनाएंगे यहाँ पर, और इनके नाम आप लिख लीजिए, पांचों के नाम क्या है, D X Y, Y Z और Z X, X square minus Y square and Z square, इनके पांचों के नाम लिख लीजिए आप। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर भी स्प्लिटिंग करेंगे, यहाँ पर भी स्प्लिटिंग होगी, बट यहाँ फ़र्क क्या होगा वो देखिए। देखिए इस तरह से क्या होगा, यहाँ पे स्प्लिटिंग होगी, ये रे स्प्लिट हो गए, बट यहाँ फ़र्क क्या होगा, यहाँ फ़र्क ये होगा कि जो आपके पास X Y, Y Z, Z X आपके पास अभी तक आया, हमने देखा, आपके पास जो अभी आया कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के लिए, यहाँ बिल्कुल अपोजिट रहेगा। यहाँ क्या होगा, यहाँ पर जब आप, आप स्प्लिटिंग करेंगे तो स्प्लिटिंग में क्या होगा, आपके पास तीन जो होंगे आपके पास D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ये जो होंगे इनकी एनर्जी कंपैरेटिवली कम होगी, इसका भी रीज़न मैं अभी बताऊंगी आपको। और इसके जो आपके पास आएंगे ऊपर वाले दो जो रहेंगे आपके पास D X square minus Y square D Z square, इनकी एनर्जी जो होगी इनके कंपैरिजन में ज़्यादा होगी, ठीक है। ये बिल्कुल अपोजिट चलता है पिछले जो आपने अभी कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के लिए देखा आपने, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल अलग चलता है, ठीक है। अब इनके नाम जो होते हैं इनके लिए बहुत अलग भी होते हैं इनके लिए नाम, ठीक है। वहाँ पर हमने इनके लिए नाम दिया था ये, क्योंकि पिछले में नीचे थे, है ना, तो इनके लिए हमने नाम दिया था ई, ठीक है। बस हम क्या करेंगे, यहाँ पर नाम के ई तो लिखेंगे, यहाँ पर भी बिल्कुल टी टू लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर हमने इसके लिए क्या लिखा था, टी टू ऑर्बिटल्स बोला हमने इसको, और क्योंकि इनको इनको हमेशा हम क्या बोलते हैं, टी टू ऑर्बिटल्स बोलते हैं, राइट। और इनको हमने क्या बोला था वहाँ, ई बोला था, ओके। तो ई और टी टू बोला, बट इस वाले केस में क्या होगा, जब कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स आएगा, ऑक्टाहेड्रल आएगा आपके पास कॉम्प्लेक्स, तब आपको बस क्या लगा देना है, इनको थोड़ी सी आपको इज्जत दे देनी है और इनके नाम के आगे जी लगा देना है, ई जी और टी टू जी इनके नाम हो जाएंगे, ठीक है। नीचे वाला कौन होगा अब, अब टी टू जी जो होगा नीचे आ जाएगा, यानी कि D X Y, Y Z, Z X वाले नीचे आ जाएंगे आपके पास ऑर्बिटल्स, और ऊपर कौन आ जाएगा, X Y, X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर जो आएगा ऊपर आ जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई आपको, इतनी बात समझ में आ गई ना। तो यहाँ पर भी क्या होगा, यहाँ पर जो होगा एनर्जी का डिफरेंस कितना होगा, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी आपके पास कितनी होगी यहाँ पर, यहाँ पर जो होती है क्रिस्टल फील्ड आपके पास, उसे हम लिखते हैं डेल्टा ओ, ठीक है। यहाँ पर हम इस तरह से लिखते हैं इनकी, इसको दिखाने के लिए डेल्टा ओ लिखते हैं, राइट, और लिख देना उसके बाद सी एफ किसके लिए है ये, सी एफ एस ई, ठीक है, C F S E, delta O और उसके बाद सी एफ एस ई आप लिख देंगे। पहले क्या था, डेल्टा आपके पास टी था, है ना, डेल्टा टी था, अभी क्या है, डेल्टा ओ है। समझ रहे हैं फ़र्क? पहले वाले में हमने डेल्टा टी क्यों लिखा, टेम्परेचर था क्या वो? नहीं, वहाँ हमने क्या लिखा है, टेट्राहेड्रल। तो यहाँ पर हमने डेल्टा टी क्यों लिखा, समझ में आया? टेम्परेचर नहीं है ये, टेट्राहेड्रल के लिए था वो, इसलिए डेल्टा टी, ठीक है। तो ये है टेट्राहेड्रल के लिए change in enthalpy of tetrahedral जो आपके पास है उसको शो कर रहे हैं ये। और यहाँ पर हमने ओ क्यों लिखा है, क्योंकि ऑक्टाहेड्रल फील्ड की चेंज में है, ठीक है। तो जो भी आपके पास, अ, यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है ऑक्टाहेड्रल के लिए, इसलिए हमने यहाँ पर डेल्टा ओ लिखा है, राइट। इतनी बात समझ में आ गई, ओके। तो एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था, सेकंड पॉइंट बताया था मैंने आपको कि रिपल्शन के अकॉर्डिंग ये लोग अरेंज रहते हैं, है ना। तो ये वाला पॉइंट बताने का वक्त आ गया यहाँ पर। और ये क्योंकि इस चीज़ को भी यहाँ पर सजेस्ट करता है कि आपके पास जो यहाँ पर ये तीनों के तीनों है, ये नीचे क्यों है और ऊपर क्यों है, इसका रीज़न भी ये बता देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑक्टाहेड्रल फील्ड का आपको मैं सबसे पहले डायग्राम समझा देती हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि नीचे आपके पास एक्स वाई वाई जेड वाला क्यों है और ऊपर X Y X square minus Y square वाला क्यों है, ठीक है। क्योंकि ये बात समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कॉन्सेप्ट तभी आपका क्लियर होने वाला है। देखिए ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल का हम डायग्राम कैसे बनाते हैं। ऑक्टाहेड्रल में आपके पास बीच, बीच में रहता है मेटल और उसके चारों ओर क्या रहते हैं हमारे पास, लाइगेंड रहते हैं, कोई भी लाइगेंड हो सकता है वो। और एक रहता है आपके पास प्लेन के ऊपर और एक प्लेन के नीचे, ये रहते हैं प्लेन में, है ना। ये बात आप जानते हैं। और ये भी बात जानते हैं कि ये सब एक प्लेन में रहते हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, ये सब एक दूसरे से क्या बना रहे होंगे, 90 बना रहे होंगे, है ना। और ये क्योंकि प्लेन के ऊपर, आप सोचिए ये जैसे ये प्लेन है, ठीक है, ऐसे फील कीजिए थ्री डी वे में प्लेन है ये। तो अगर एक चीज़ अगर इसमें स्ट्रेट खड़ी है और स्ट्रेट खड़ी है और बीच में आपके पास जो है ये भी इस तरह से आप अरेंज हैं, है ना, तो ये भी तो 90 बना रही होंगी, है ना, ये भी इनसे 90 बना रहे होंगे क्योंकि वो खड़ा हो रखा है, है ना, वो भी तो 90 बना रहे होंगे, यानी कि बेसिकली यहाँ सब एक दूसरे से 90 बना रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जब अगर हम बात कर रहे हैं तो आप जानते होंगे कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो आपके पास लाइगेंड है, है ना, लाइगेंड जो आपके पास प्लेन में आपको दिखाई दे रहे हैं ये सब एक ना एक डायरेक्शन को शो कर रहे हैं, क्योंकि ये सब 90 है तो हम किसी को भी एज्यूम कर लें कौन सा एक्स कौन सा वाई, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि तीनों के तीनों क्या हैं, एक एक आपके पास क्या है, इनके पास एक्सेस है। तो ये अगर हम देखें इसको एक्स एक्सेस मान ले सकते हैं, इसको वाई मान सकते हैं, इसे जेड मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं, है ना। तो इसी के अकॉर्डिंग हमने क्या किया हुआ है, इनके लोब्स को, क्योंकि आप जानते हैं डी के ऑर्बिटल के लोब्स कैसे होते हैं, आपने देखे हुए होंगे, उसी के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, इनको बांट देते हैं, है ना। तो अगर आपको मैं शॉर्टली बताऊं तो होता क्या है बेसिकली, जो आपके पास अगर हम जब कैलकुलेट करते हैं कौन सा डी एक्स वाई आ रहा है और कौन सा आपके पास वाई जेड में आ रहा है, जेड एक्स में आ रहा है, तो जो आपके पास प्लेन में आते हैं ना, जो आपके पास प्लेन में आते हैं, ये जो प्लेन वाले होते हैं वो क्या होते हैं, टी टू जी वाले होते हैं। टी टू जी यानी कि D X Y D Y Z D X Z X, ठीक है, ये वाले रहते हैं। इनके लोब्स इस तरह से देख लीजिए, इस तरह से आप इनके लोब्स फील कर सकते हैं, ठीक है। तो इनमें जो आपके पास रिपल्शन रहता है बहुत कम रहता है, इसलिए पास पास है, है ना। अगर आप देखेंगे ऊपर वालों को, अगर आप ऐसा फील कर रहे हैं कि ये क्या है, D X square minus Y square Z square वाले हैं, ऐसा फील कीजिए, तो ये क्या है, ऊपर है प्लेन के और ये क्या है, प्लेन के नीचे है। तो इनमें इतना ज़्यादा रिपल्शन है, इतना ज़्यादा रिपल्शन है कि ये क्या है, ये एक प्लेन के ऊपर है और दूसरा क्या है, प्लेन के नीचे है, है ना। इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी। तो एनर्जी कहाँ लग रही है ज़्यादा, एनर्जी कहाँ लग रही है, जहाँ रिपल्शन ज़्यादा होगा, है ना, जहाँ रिपल्शन ज़्यादा होगा वहाँ एनर्जी भी ज़्यादा लगेगी। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ कि जैसा मैंने आपको बोला था कि क्रिस्टल फील्ड फॉलो करती है, क्रिस्टल फील्ड फॉलो करती है मिनिमम रिपल्शन को देखती है, जहाँ जहाँ मिनिमम रिपल्शन होगा वहीं वहीं आपके पास उसी तरह लाइगेंड अरेंज हो जाएंगे। तो ऐसे ही कोई ऑक्टाहेड्रल नहीं बना हुआ है यहाँ पे, सब कुछ जो है रूल्स के अकॉर्डिंग हो रहा है, सब कुछ रूल्स के अकॉर्डिंग है। इसी तरह ये अरेंज इसलिए होते हैं because यहाँ पर जो है मिनिमम रिपल्शन आपको देखने को मिलता है, प्लेन के ऊपर है एक, प्लेन के नीचे है, इतना रिपल्शन है, इतनी हाई एनर्जी है इनके बीच में। सो इसी वजह से क्या होता है, ई जी जो है आपके पास, यानी कि D X square minus Y square D Z square comparatively D X Y Y Z और जेड एक्स के कंपेरेटिवली वो ऊपर आता है। रीजन समझ में आ गया ऑक्टाहेड्रल का, ऑक्टाहेड्रल का। बट अगर हम वहीं देखें, वहीं अगर आप देख रहे हैं, अगर आप टेट्राहेड्रल का देखें तो वहाँ ऐसी कोई बात नहीं है, वह नॉर्मली है वो सब कुछ, इसलिए कोई ऑर्डर में भी चेंज नहीं है। नीचे एक्स वाई चल रहा है, ठीक चल रहा है वहाँ बिल्कुल, है ना। जैसे आपके पास X square Y Y square है तो उसकी एनर्जी को हमने वहाँ दिखा दिया है, ठीक है, नीचे दिखा दिया है उनकी एनर्जी को, और ज़्यादा हमने दिखाया है X Y Y Z Z X को, ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा उसमें कोई वो नहीं है। बट ऑक्टाहेड्रल में बेसिकली यही रिपल्शन ज़्यादा आपको दिखाई देने को मिलता है। इतनी बात समझ में आ गई। तो अब हम चलेंगे क्वेश्चंस की ओर, जिसके लिए मैं आपको बोल रही थी तब से, ठीक है, उसके, उसको समझ लेते हैं एक बार पहले। क्वेश्चन है आपके पास, explain D four configuration. D four यानी कि डी में आपके पास चार इलेक्ट्रॉन है, वो बोल रहे हैं ये। So explain D four configuration in octahedral complexes according to C F T in case of weak field ligands and strong field ligands. तो वीक फील्ड के लिए शो करना है, स्ट्रॉन्ग फील्ड के लिए शो करना है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि हमने वीबीटी में सब कुछ पढ़ चुका है। तो बिल्कुल वैसे ही चलते जाना है जैसे वीबीटी में हमने पढ़ रखा है। बस एक बात, छोटी सी बात है जो आपको समझनी है इस क्वेश्चन को करने से पहले, दिमाग में आपके होने चाहिए, वो आप एक बार लिख लीजिए। देखिए, सबसे पहली बात है वीक फील्ड के लिए, वीक फील्ड के लिए, और दूसरी बात है स्ट्रॉन्ग फील्ड के लिए। पहली बात सुनिए, वीक फील्ड जो होगा आपके पास उसमें क्या होगा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा, यानी कि देखिए हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा। इसका क्या मतलब हुआ हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का, आपके पास जब भी वीक फील्ड रहेगा तब आपके पास क्या होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होंगे बहुत ज़्यादा होंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होंगे आपके पास ज़्यादा होंगे, इसीलिए हम क्या बोल रहे हैं, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बोल रहे हैं, because spin जो होंगे यहाँ पे ज़्यादातर क्या रहेंगे, अनपेयर्ड रहेंगे तो ज़्यादा रहेंगे, है ना, more unpaired electron are more. Weak field में अनपेयर्ड ज़्यादा होंगे और स्ट्रॉन्ग फील्ड में आप जानते हैं क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड में क्योंकि पेयरिंग हो जाती है, मैंने आपको बताया था, एक्सेप्शंस बताए थे मैंने आपको कि स्ट्रॉन्ग फील्ड में पेयरिंग हो जाती है, इसीलिए केस रहता है कम, अनपेयर्ड जो होते हैं कम ही रहते हैं। वो तो कभी-कभी होता है कि वो पेयर, अ, पेयर अप नहीं हो पाते हैं, तब की बात अलग होती है, ठीक है। मतलब मोस्ट में क्या होता है, ज़्यादातर में क्या होता है, वो पेयर ही हो जाते हैं, है ना, पेयर हो जाते हैं। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कैसे रहेंगे, कम रहेंगे, तो स्पिन कॉम्प्लेक्स कैसा रहेगा, स्पिन कॉम्प्लेक्स कम रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आप जानते हैं स्पिन का कॉम्प्लेक्स कब ज़्यादा होगा, ज़्यादा तब होगा जब आपके पास अनपेयर्ड होंगे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा स्पिन कॉम्प्लेक्स दिखाई देगा आपको। बट अगर आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम है तो स्पिन कॉम्प्लेक्स भी तो कम दिखाई देगा। सो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स आएगा in case of strong field, यानी कि, यानी कि unpaired, unpaired electron are less, ठीक है। सो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो होंगे बहुत कम होंगे, इसीलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। इतनी बात समझ में आ गई। तो इससे आगे बढ़ने से पहले एक बार रिकॉल करा दूं आपको, स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड कौन से हैं, है ना, और वीक कौन से हैं। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड आपके पास हमने देखे थे वहाँ पे पांच, मैंने आपको मेनली बताया था जिनका स्ट्रॉन्ग फील्ड है, जिनमें पेयरिंग हो जाएगी, है ना, पेयरिंग हो जाएगी, जिनमें नाम क्या था सबसे ज़्यादा मैंने आपको बताया था, स्ट्रॉन्ग कौन सा है, स्ट्रॉन्ग फील्ड में आपके पास आता है सीओ आता है, ठीक है। उसके बाद आपके पास साइनाइड आ जाता है, उसके बाद आपके पास क्या आ जाता है, एन ओ टू आ जाता है, एन ओ टू के बाद आपके पास ई एन आ जाता है, यानी कि इथेन वन कॉमा टू डायमीन, उसके बाद आपके पास आ जाता है अमीन। तो जब भी ये पांचों में से कोई भी आ जाए तो आपको बस एक ही दिमाग, एक ही चीज़ आपके दिमाग में आनी चाहिए जो कि है पेयरिंग, ठीक है। इन सब में क्या होती है, रिवर्स पेयरिंग हो जाती है, वो भले ही अनपेयर्ड हो, बट यहाँ पर अगर आपके पास ये वाले लाइगेंड आ गए मेटल के साथ, ये वाले लाइगेंड लग गए, तो मतलब क्या हो जाएगी, अब, अब जब भी हम उसकी हाइब्रिडाइजेशन बनाएंगे या फिर उनका अब अगर आप उनकी हाइब्रिडाइजेशन बना रहे हैं बेसिकली, तो अभी क्या होगा, वे-, आपके पास ये सब के सब जो होंगे रिवर्स पेयरिंग शो करेंगे, ये अपने क्या करेंगे, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को पेयर करवा देंगे। इतनी बात समझ में आ गई ना। तो अब आगे बढ़ते हैं, तो देखेंगे अब हम वीक फील्ड लाइगेंड के लिए और एक बार हम देखेंगे जल्दी से स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड के लिए, क्योंकि आपको समझ में आ गई बात, सारी बात मैंने आपको समझा दी है। बस अब आपको क्या करना है, इसे बस लिख लेना है, है ना। किस तरह से आप लिखेंगे जब आंसर के फॉर्म में आपको लिखना होगा। देखिए जब आपके पास वीक फील्ड की बात आएगी, वीक फील्ड लाइगेंड की बात आएगी, पूरा लिखिएगा आप, वीक फील्ड लाइगेंड की बात आएगी तब आप क्या करेंगे, इस तरह से बनाएंगे, एनर्जी को दिखाएंगे। हमेशा एरो जो होता है दिखाना होता है आपको, दिखाने के लिए कि नीचे से ऊपर क्या हो रही है, बढ़ते हुए एनर्जी का जो आपके पास एनर्जी है वो बढ़ रही है, ये दिखाने के लिए, ठीक है। तो अगर आपके पास डब्ल्यू एफ यानी कि वीक फील्ड लाइगेंड आ गया है, वीक फील्ड लाइगेंड के केस में क्या हो जाएगा आपके पास, आप इसी तरह से बनाएंगे एनर्जी का ऑर्डर इस तरह से आप दिखाना हमेशा कि अपवर्ड जो है आपके पास क्या हो रही है, एनर्जी इंक्रीज हो रही है। फिर आप क्या करेंगे, अगर आपको सिंपल पसंद है तो सिंपल ही बनाइएगा इस तरह से, या फिर आप सर्कल फॉर्म में भी बना के दिखा सकते हैं, वैसे भी अच्छा लगता है, ठीक है। अच्छा नहीं लगता है वैसे भी आपके पास ठीक रहता है, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या बनाएंगे, देखिए वीक फील्ड है, और बात किसकी कर रहे हैं हम, डी फोर की ऑक्टाहेड्रल में इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल में बात कर रहे हैं तो ऑक्टाहेड्रल के लिए आपको पता होना चाहिए कौन सा वाला आपके पास ई जी कौन सा नीचे रहता है, ठीक है, टी टू जी नीचे रहता है और ई जी ऊपर रहता है, इतनी बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ऑक्टाहेड्रल का केस है, सो नीचे पे क्या रहेंगे, डी एक्स वाई होगा नीचे, D Y Z, D Z X और टी टू जी इसका नाम होगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे ई जी के लिए, ये आपके पास ई जी का बना दिया हमने, ठीक है, ई जी का बना दिया, D X square minus Y square D Z square, ठीक है, ई जी। और इसका हम जानते हैं इन दोनों का जो गैप होता है, यानी कि इनका जो एनर्जी का अगर हम निकालेंगे डिफरेंस, वो क्या होता है, डेल्टा ओ, यानी कि ऑक्टाहेड्रल के लिए जो भी चेंज इन एंथैल्पी होगी, यानी कि स्प्लिटिंग में जो भी आपके पास क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी होगी वो क्या होगी, डेल्टा ओ, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई ना। तो अगर हम यहाँ पर डी फोर है, क्योंकि अगर डी में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं तो उन्हें अगर हम फिल करेंगे तो किस तरह से करेंगे, ठीक है, ये बात है सबसे ज़्यादा मेन। अगर वीक फील्ड रहेगा तो, वीक फील्ड रहेगा तो क्या होगा, यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा, है ना। जैसे ही फोर्थ वाला आपके पास आएगा, फोर्थ वाला जैसे ही आपके पास आएगा तब वो कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, है ना। वीक फील्ड के केस में बात हो रही है तो ऊपर जाएगा अगर वीक फील्ड हुआ। मगर अगर आपके पास, मगर आपके पास अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड होता, स्ट्रॉन्ग फील्ड के केस में क्या हो जाता, आपके पास यहाँ पेयरिंग हो जाती, क्योंकि मैंने बताया है स्ट्रॉन्ग फील्ड वाले पेयर अप कर लेते हैं, तो यहाँ पर पेयरिंग हो जाती, वहाँ ऊपर जाने से पहले वो क्या कर लेता, अपने आप को पेयर अप कर लेता, ठीक है। तो यही फर्क है वीक फील्ड में और स्ट्रॉन्ग फील्ड में। तो यहाँ पर क्योंकि वीक फील्ड है तो ये वाला जो होगा इसका इलेक्ट्रॉन, फोर्थ वाला इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा मेन है, फोर्थ इलेक्ट्रॉन जो होगा ऊपर चला जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस तरह से ये अब बन जाएंगे। तो अगर अब हम इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें इन, अगर इसकी लैंग्वेज में, क्रिस्टल फील्ड की लैंग्वेज में, तो किस तरह से लिखेंगे ये देखिए, बहुत ईजी है, यहाँ पर भी बहुत आसानी से हम इसे लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए किस तरह से हमें लिखेंगे इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए। अगर हम लिख लें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लीजिए, इसके लिए क्या होगी, किस तरह से कहाँ कहाँ कौन सा ऑर्बिट है उस तरह से हम लिख लेंगे। यहाँ पे पूरे ऑर्बिटल्स के नाम लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली टी टू जी करके हम लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पे ऑर्बिटल्स के नाम क्या है, according to crystal field T two G and E G in case of octahedral, right. T two G में अब आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, टी टू जी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, बिल्कुल वैसे ही लिखते जाना है आपको जैसे हमने अभी तक करा हुआ है। टी टू जी में आपके पास है तीन, ई जी में आपके पास कितने आ जाएंगे, ई जी वाले में आ जाएगा एक। तो ये आपके पास इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी। यहाँ पर अगर आप देखेंगे कौन सा केस, ऑक्टाहेड्रल का केस देखेंगे और स्ट्रॉन्ग फील्ड का देखेंगे, तो स्ट्रॉन्ग फील्ड में आएगा टी टू जी थ्री हो जाएगा और ई जी आपके पास वन आ जाएगा। अगर आप मैं अगर आपसे जल्दी से पूछ लूँ स्ट्रॉन्ग फील्ड के केस में क्या रहेगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड के केस में क्या रहेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी टू जी में फोर आ जाएंगे और यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। तो अब जल्दी से इसी बात को यहाँ पर अब स्ट्रॉन्ग फील्ड के लिए भी लिख लेते हैं, क्योंकि स्ट्रॉन्ग फील्ड में आप जानते हैं पेयरिंग एनर्जी ज़्यादा है, पेयर हो जाएगा, वहाँ जाएगा ही नहीं वो, जो आपके पास फोर्थ इलेक्ट्रॉन होगा वो नहीं जाएगा, ठीक है। पहले इनकी जल्दी जल्दी से आप क्या कीजिए, ऑर्बिटल्स बना लीजिए।
ठीक है, ऑर्बिटल्स के लिए यहाँ पर आप बना लीजिए, नीचे पहले आप बना लीजिए टी टू जी, ठीक है, टी टू जी, और यहाँ बना लीजिए आप अपने ई जी, ई जी और टी टू जी, ठीक है। यहाँ पे इनके नाम लिख लेते हैं, D X square minus Y square, D Z square, D X Y, D Y Z, D Z X, ठीक है। अब जो आपके पास इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे, तीन तो इसी तरह फिल होंगे, है ना। जो चौथा वाला इलेक्ट्रॉन आएगा, चौथा वाला इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जाएगा बिकॉज स्ट्रॉन्ग फील्ड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड है उसका, तो वो अपनी तरफ क्या कर लेगा, उसे अट्रैक्ट कर लेगा, अपनी तरफ खींच लेगा, इसीलिए स्ट्रॉन्ग फील्ड हम बोल रहे हैं इसे, ठीक है। पेयर हो जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर टी टू जी में कितने हैं आपके पास, चार हो गए हैं। यहाँ हमेशा बताना कि ये डिफरेंस किसका है, डेल्टा ओ है, ये ऑक्टाहेड्रल के लिए चेंज इन एंथैल्पी है, ठीक है। और क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी जो आपके पास है ये रहेगी, है ना। तो ये लिख देंगे आप, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दीजिए आप इसके लिए। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी हो जाएगी इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये हो जाएगी आप T two G four four E G zero. समझ में आ गया? ये था सिंपल सा क्रिस्टल फील्ड, कुछ भी नहीं था, है ना। अब दो क्वेश्चन छोटे छोटे से हैं, वो भी देखने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि अब हमने इतना पढ़ लिया है तो दो क्वेश्चन और हैं तो वो भी समझने बहुत ज़रूरी है, फिर आपका क्रिस्टल फील्ड क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। वो आपको आते हैं, बेसिकली आते हैं, ये सब आता है आपको, फिर भी आप समझ लीजिए इसे। What is spectrochemical series? Spectrochemical series क्या होती है, अगर हम इसके हिसाब से देखें, इस चैप्टर के हिसाब से देखें तो यहाँ पर क्या होता है, क्रिस्टल फील्ड के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हम क्या बोलते हैं इसे, लाइगेंड का ये अरेंजमेंट होता है सी एफ सी ई वैल्यू, यानी कि क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी के हिसाब से जो आपके पास लाइगेंड का आपके पास अरेंजमेंट होता है नीचे से ऊपर जाते हुए बढ़ते हुए, उसे हम क्या इंक्रीजिंग में जो आपके पास ऑर्डर रहेगा, अगर आपके पास सीरीज पे डिपेंड करता है दैट आपके पास सीरीज अगर आपने uh, दी हुई है तो वहाँ पर आपको बढ़ती हुई सीरीज दिखाई देगी कि जिसका लाइगेंड का आपके पास सी एफ सी वैल्यू क्या होगा, कम होगा, उस कम से लेकर के बढ़ी हुई वैल्यूज आपके पास दिखाई देगी, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलेंगे, spectrochemical series. It is arrangement of ligands in increasing order of their C F C values. अब एक क्वेश्चन है हमारे पास, पेयरिंग एनर्जी क्या होता है, ये तो आप जानते ही हैं, है ना। मगर आपको ये बात नहीं पता होगी दैट जो आपके पास पेयरिंग एनर्जी होती है वो एक टाइप का रिपल्शन होता है। आपने एक ऑर्बिटल, जैसे एक ऑर्बिट ले लिया हमने, ठीक है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, दूसरा हमने एक जैसे फिल किया हमने उसमें, आप जानते हैं दोनों ही इलेक्ट्रॉन का चार्ज कैसा है, नेगेटिव नेगेटिव है, दोनों ही सेम चार्ज वाले हैं, तो आप जानते हैं एक जैसा चार्ज क्या करता है, एक दूसरे को रिपेल करता है, क्योंकि पेयरिंग आप जानते हैं पेयरिंग एनर्जी कब होती है, पेयरिंग बेसिकली रिवर्स पेयरिंग कब होती है, तब होती है जब आपके पास स्ट्रॉन्ग फील्ड होता है। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड के बेसिकली केस में क्या होता है, जब पेयरिंग होती होगी तब क्या होता होगा, इलेक्ट्रॉन आपस में आते होंगे, पेयर अप होते होंगे, है ना।
तो क्योंकि उनके बीच में क्या है, एक जैसा चार्ज है तो रिपल्शन होता होगा। तो पेयरिंग एनर्जी जो होता है एक रिपल्शन होता है जो अंदर वाला जो आपके पास, जो आपके पास ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है इस वाले अंदर वाले इलेक्ट्रॉन से फील करता होगा, ठीक है। So it is a repulsion felt by incoming electron from already present electron in an orbital. तो वैसे तो दोनों ही रिपल्शन फील करेंगे, बट क्योंकि जो बाहर से आ रहा है उसे ज़्यादा, उसको ज़्यादा रिपल्शन फील होगा आने में, उसको एंटर करने में, है ना। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, बाहर वाला जो रिपल्शन फील करता है अंदर वाले इलेक्ट्रॉन्स से जो आपके पास ऑलरेडी ऑर्बिटल में फील है उसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ये आपके पास समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर ऑर्बिटल जो है, बाहर वाला जो ऑर्बिटल है वो अंदर वाले ऑर्बिटल से रिपल्शन जो फील करता है उसे हम क्या बोलते हैं, पेयरिंग एनर्जी। तो इसके साथ हमने ये चैप्टर खत्म कर लिया है। बहुत छोटा सा चैप्टर था, बहुत छोटा, अ, मतलब आठ नौ वीडियो में हो गया है, है ना। तो इसे आप देख लीजिए, कोई भी क्वेरी है पूछेगा कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। इसके अगर आपको रिलेटेड कुछ भी, कुछ भी आपको चाहिए मटीरियल आप मुझसे मांग सकते हैं, मैं टेलीग्राम में इसको शेयर कर दूंगी, राइट। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में विद अनदर गुड चैप्टर। तब तक के लिए good bye and take care.
If you found my video helpful, then please like the video and comment if you have any doubts regarding the topic, and do subscribe the channel if you really wanted to learn like this. So keep watching my videos and stay tuned.